हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? मैं रीता मैम आज आपके लिए एक और नई स्टोरी लेकर आई हूँ। आज की स्टोरी का नाम है घमंडी हाथी और चींटी।
Hello dear all, welcome to our channel Smart Indian Model School. Smart Indian Model School present Smart Indian EduFun classes. EduFun online classes includes course studies of playgroup to class 12, emotional and communication skills, happiness classes and DIY activities.
बच्चों, एक घने जंगल में बहुत सारे जानवर रहा करते थे। उन्हीं में से एक जानवर था हाथी, जिसका नाम था जम्बो। बच्चों, आपको तो पता ही है कि हाथी कैसा होता है। हाथी तो बहुत बड़ा होता है। इसी कारण उस जम्बो नाम के हाथी को अपने ऊपर बहुत घमंड था। वे जम्बो जंगल के सभी जानवरों को बहुत परेशान किया करता था। एक दिन वह जंगल के दूसरी ओर जा रहा था कि अचानक से उसकी नज़र एक पेड़ के ऊपर पड़ी और पेड़ के ऊपर एक तोता बैठा हुआ था, जिसे देखकर हाथी कहता है, अरे भाई, क्या तुझे दिखाई नहीं देता कि मैं आया हूँ? देखो ना, मैं तो जंगल का सबसे बड़ा जानवर हूँ। तुम्हें मुझे देखकर सर झुकाना चाहिए। जी हाथी जी, अ, मैं भूल गया था। इस तरह से बच्चों, जंगल के सभी जानवर उस हाथी से बहुत डरा करते थे। इसी तरह बच्चों, वह हाथी एक बार रास्ते से गुजर रहा था कि रास्ते में उसे एक चींटी दिखाई देती है। वह चींटी अपने सर के ऊपर रखकर एक लड्डू ले जा रही होती है। उसे देखकर हाथी कहता है, अरे चींटी रानी, चींटी रानी, कहाँ जा रही हो? देखो, मैं जंगल का सबसे बड़ा और शक्तिशाली जानवर हूँ। मेरा मुकाबला यहाँ पर कोई नहीं कर सकता। अब जल्दी करो, ये लड्डू मुझे दे दो। ओहो हाथी राजा जी, मुझे पता है कि आप बहुत बड़े हैं, लेकिन मैंने इस लड्डू को बहुत ही मुश्किल से पाया है। मैं अपने परिवार के लिए लेकर जा रही हूँ। मैं सुबह से मेहनत कर रही हूँ। मैं यह लड्डू आपको नहीं दे सकती। क्या कहा? नहीं दे सकती? जल्दी करो, नहीं तो मैं इसे छीन लूँगा। लेकिन सुनिए, ये मैंने बहुत मुश्किल से पाया है, आप मुझे जाने दीजिए। नहीं, जल्दी लाओ। इस तरह से बच्चों वह उसके लड्डू को छीन लेता है और अपने पैरों के नीचे उसे कुचल देता है। यह देखिए बच्चों, उसके पैरों के नीचे वह कुचल देता है। अगर तुम मेरा कहना पहले ही मान लेती तो ये लड्डू तुम्हारा बच जाता। आपने ये ठीक नहीं किया हाथी जी। अब बच्चों उस चींटी को बहुत गुस्सा आ जाता है। अब वह चींटी बच्चों उसकी सूंड पर चढ़कर धीरे धीरे उसके कान के अंदर चली जाती है। अरे ये तुम क्या कर रही हो? अरे हटो हटो, यहाँ से हटो, अरे जल्दी हटो, आ मेरे कान में दर्द हो रहा है, आ मुझे बचाओ कोई, आ ये चींटी मेरे कान के अंदर घुस गई है, अरे कोई बचाओ मुझे। इस तरह से बच्चों वह चींटी हाथी के कान में काट लेती है और वह घमंडी हाथी बहुत रोने लगता है। आखिरकार वह चींटी उसका कहना मानकर उसके कान से बाहर निकल आती है। अब बच्चों हाथी को अपनी करनी पर पछतावा होता है और वह चींटी से माफ़ी माँगता है। माफ़ कर दो चींटी रानी, मैं अब सब सबक सीख चुका हूँ। बड़ा शरीर होने से कुछ नहीं होता। अब मैं ऐसा कभी भी नहीं करूँगा। जंगल के जानवरों को नहीं सताया करूँगा।
इस तरह से बच्चों, वह हाथी जंगल के किसी भी जानवरों को नहीं सताया करता था, उनके साथ बहुत प्रेम से रहा करता था। आए हो बच्चों कि आज की यह स्टोरी आपको अच्छी लगी होगी। बाय बाय बच्चों।
यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए कृपया बेल बटन दबाएं और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। Please subscribe our channel of Edufun classes. Thank you for watching.